अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोग को Urdu की पहली जमात सबक बाईस का दूसरा सफ़ा पढ़ाने जा रही हूँ। सबक बाईस, सेहतमंद रहें, ये मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ पिछले वीडियो में कि हमें अच्छी सेहत इंसान को चुस्त और दुरुस्त रखती है। सेहतमंद रहने के लिए हमें कुछ आदतों को अपनाना बहुत ज़रूरी है। इस तरह से दांतों, दो बार दांत का दांतों को ब्रश करना या मिसवाक से साफ़ करना, हर रोज़ सुबह नहाना, हर रोज़ बाल में तेल तेल डालकर कंघी करना, नाखून बढ़ने पर उन्हें काटते रहना, हर रोज़ साफ़ सुथरे और धुले कपड़े पहनना, हम अपने आसपास गंदगी को ख़त्म करके सफाई रखना या सफाई करवाना, ये सब कुछ आदतें हैं। अब हम आगे और जानेंगे कि और हमें क्या करना है सेहतमंद रहने के लिए। जैसे हमें साफ़ और ताकतवर ग़िज़ा लेनी चाहिए, साफ़ और ताकतवर ग़िज़ा लेनी चाहिए, दाल चावल का इस्तेमाल करना चाहिए, जंक फूड कम खाना चाहिए, जंक फूड जैसे पिज़्ज़ा, बर्गर, ये सब हमें कम इस्तेमाल करना चाहिए। हमें ज़्यादातर ताकतवर ग़िज़ा लेनी चाहिए। ताकतवर ग़िज़ा में हम फल खा सकते हैं, ताज़ा सब्ज़ी खा सकते हैं, ताज़ा फल खा सकते हैं, दाल चावल का इस्तेमाल कर सकते हैं, रोटी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और हमें बाहर के खानों से हमें दूर रहना है। बाहर के खाने, बिस्किट वगैरह, जिस तरह से चिप्स वगैरह हुए, ये सब हमें कम इस्तेमाल करना है। जंक फूड वगैरह हुए, पिज़्ज़ा, बर्गर, इसे हमें कम इस्तेमाल में लाना है। हर रोज़ खाने से पहले और बाद में हाथ ज़रूर धोएं। साफ़ पानी पीने की आदत बनाएं, गंदे पानी से बचें। और हमें जहाँ कहीं भी गंदे पानी जमा हो वहाँ से हमें दूर रहना चाहिए, उसमें हमें नहीं खेलना चाहिए। अगर बच्चे हैं तो उसमें हमें नहीं खेलना चाहिए, उससे हमें दूर ही रहना चाहिए। मुनासिब वक्त पे ही खाना खाएं, जो टाइम है उस टाइम पे ही हम खाना खाएं। सुबह में फ़जर की नमाज़ के बाद हम हल्के हल्का सा कुछ खा लें, उसके बाद अच्छे से नाश्ता करना लेना चाहिए हमें। और फिर ज़ोहर की नमाज़ के बाद हमें खाना खा लेना चाहिए। फिर असर में, असर की नमाज़ के बाद कुछ हल्का सा खाना कुछ खाकर हमें चाय पी लेना चाहिए, भुजा वगैरह खा के। इससे हमारी ग़िज़ा जो हम खाते हैं वो अच्छे से हज़म हो जाता है और हमें डाइजेस्ट करने में आसानी मिलती है, होती है। और फिर रात में हमें इशा के नमाज़ के बाद खाना खाकर सो जाना चाहिए। तो हमें टाइम पे ही खाना खाना चाहिए, साफ़ बर्तनों में ही खाना खाना चाहिए। हर रोज़ सुबह उठकर वर्जिश करें। और ये सबसे महत्व अहम बात है कि हमें वर्जिश रोज़ करना चाहिए। वर्जिश करने से हम सेहतमंद रहते हैं।
हमारे बॉडी चुस्त दुरुस्त रहती है, हम बीमार नहीं पड़ते हैं और हमारी सेहत अच्छी रहती है और जो भी हम खाना खाते हैं वो अच्छे से डाइजेस्ट हो जाता है, हज़म हो जाता है, वो अच्छे से हज़म हो जाता है। तो हमें वर्जिश करना चाहिए और इससे हमारा वेट भी नहीं बढ़ता है, मोटापा का शिकार हम नहीं हो पाते हैं। सुबह से शाम तक पाँच वक्त की नमाज़ अदा करनी चाहिए और सुबह से शाम तक में पाँच वक्त की नमाज़ अदा करनी चाहिए। और हमें अगर अगर हम और अगर हम वाशरूम या बाथरूम का इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ से आने के बाद हमें साबुन से फ़ौरन हाथ धो लेना चाहिए। ये सब हमें छोटी छोटी बातों पे ध्यान रखना चाहिए। इससे हम हमारी सेहत अच्छी रहेगी और हम सेहतमंद रह सकते हैं। सबको अच्छे से अपने नोटबुक पे नोट करना और इसको अच्छे से समझना और इसको फिर से इसको सबक को पढ़ना। खुदा हाफिज़।